C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पृष्ठ संख्या एक, पाठ एक, समुद्र किनारे एक दिन।
यहाँ पृष्ठ संख्या एक पर समुद्र के किनारे का एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में फल वाला फल बेच रहा है। उसके ठेले में केले, संतरे, नारियल और कटहल आदि फल दिए गए हैं। दो बच्चे उसके ठेले के पास खड़े हैं। कुछ बच्चे खिलौनों से खेल रहे हैं। एक महिला फूलों की माला को बेच रही है और एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेच रहा है। दो बच्चे उससे गुब्बारे खरीद रहे हैं। नारियल के पेड़ों पर कुछ नारियल लटके हुए हैं।
यहाँ पर चित्र में कुछ वस्तुएँ दी गई हैं। इन वस्तुओं को गिनकर लिखिए। नारियलों की संख्या, रिक्त स्थान। नावों की संख्या, रिक्त स्थान। बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान। संतरों की संख्या, रिक्त स्थान। आपने वस्तुओं को कैसे गिना? क्या आपने इन्हें एक-एक करके या समूह में गिना? बच्चों से चर्चा कीजिए कि क्या वो कभी नदी किनारे या समुद्र के किनारे गए हैं। उनसे पूछें कि वहाँ सामान्यतः कौन से जानवर एवं पौधे दिखाई देते हैं एवं उन्हें समूह में गिनने के लिए प्रेरित कीजिए। पृष्ठ संख्या दो।
चित्र में दी गई दुकानों के बारे में बताइए और रिक्त स्थान भरिए। क। सीपियों की रिक्त स्थान मालाएँ हैं। प्रत्येक माला में दस सीपियाँ हैं। ख। गुब्बारों के रिक्त स्थान समूह हैं। प्रत्येक समूह में रिक्त स्थान गुब्बारे हैं एवं रिक्त स्थान गुब्बारे शेष हैं। ग। केलों के रिक्त स्थान गुच्छे हैं। प्रत्येक गुच्छे में रिक्त स्थान केले हैं एवं रिक्त स्थान केले शेष हैं। सुरभि ने कुछ शंख सीपियाँ गिनी। वो कंगन एवं माला बनाने में अपनी माँ की सहायता करना चाहती है। यहाँ पृष्ठ संख्या दो पर कुछ सीपियों के चित्र दिए गए हैं और साथ में सुरभि उनके बराबर में खड़ी है।
सुरभि ने शंख सीपियों के रिक्त स्थान कंगन बनाए। प्रत्येक कंगन में रिक्त स्थान शंख सीपियाँ हैं। यहाँ पर सुरभि की माँ का चित्र है और साथ ही सीपियों की पाँच मालाएँ भी हैं। उसकी माँ ने शंख सीपियों की रिक्त स्थान मालाएँ बनाई। प्रत्येक माला में रिक्त स्थान शंख सीपियाँ हैं।
यहाँ पर सुरभि का चित्र है। वो कह रही है,
इसे बोलिए एवं मित्रों से बुलवाइए।
समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किराना किनारा। पृष्ठ संख्या तीन।
आओ सोचें। दस के समूह में आने वाली वस्तुओं को पता करके सूची बनाइए। क रिक्त स्थान, ख रिक्त स्थान, ग रिक्त स्थान। स्वादिष्ट चीकू। यहाँ पृष्ठ संख्या तीन पर मनोज फल वाले का फल बेचते हुए चित्र दिया गया है। उसके ठेले में आठ थाल चीकू भर के फल रखे हुए हैं।
हर एक थाल में रिक्त स्थान चीकू हैं। बताइए, कुल कितने चीकू हैं रिक्त स्थान? अब आप भी चीकुओं को थालों में रखकर बेचने में मनोज की सहायता कीजिए। क, पच्चीस चीकू, दो थाल चीकुओं के और कुछ अलग से चीकू। दस चीकुओं के रिक्त स्थान थाल और रिक्त स्थान चीकू शेष। ख, तिरतालीस चीकू, चार थाल चीकुओं के और कुछ चीकू अलग से। दस चीकुओं के रिक्त स्थान थाल और रिक्त स्थान चीकू शेष। ग, पैंतीस चीकू, तीन थाल चीकुओं के, कुछ चीकू अलग से, दस चीकुओं के रिक्त स्थान थाल और रिक्त स्थान चीकू शेष। घ, अट्ठावन चीकू, पाँच थाल चीकुओं के और कुछ चीकू अलग से, दस चीकुओं के रिक्त स्थान थाल और रिक्त स्थान चीकू शेष। पृष्ठ संख्या चार। आओ मिलान करें। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। बाएँ भाग में लिखा है अस्सी चीकू और उसके सामने चीकुओं के पाँच थाल हैं। प्रत्येक थाल में दस दस चीकू हैं और साथ ही छह चीकू अलग से दिए गए हैं। बहत्तर चीकू इसके सामने चीकुओं के दो थाल हैं और साथ ही आठ चीकू अलग से हैं। छप्पन चीकू इसके सामने चीकुओं के आठ थाल हैं और अट्ठाईस चीकू इसके सामने चीकुओं के सात थाल हैं और साथ ही दो चीकू अलग से दिए गए हैं। अब आपको इन चीकुओं के साथ इन थालों का उचित मिलान करना है।
ब्लॉक्स एवं पट्टियों का खेल।
यहाँ पृष्ठ संख्या चार पर एक लड़की का चित्र दिया गया है और उसके पास एक ब्लॉक स्टिक रखी हुई है। लड़की कह रही है, मेरी ब्लॉक स्टिक को देखिए। क्या आप बता सकते हैं कि इस ब्लॉक स्टिक में कितने ब्लॉक्स हैं? एक ब्लॉक स्टिक बराबर रिक्त स्थान ब्लॉक्स। यहाँ पृष्ठ संख्या चार पर एक लड़के का चित्र दिया गया है और साथ ही एक खिलौना रेलगाड़ी को एक हाथी खींच रहा है। लड़का कह रहा है, मेरी दस की पट्टी को देखिए। क्या आप बता सकते हैं कि इस पट्टी में कितने खाने हैं? एक दस की पट्टी बराबर रिक्त स्थान खाने या इकाइयाँ।
पृष्ठ संख्या पाँच। आओ करें। यहाँ पर छह भाग हैं। तीन भाग में ब्लॉक स्टिक्स और तीन भाग में पट्टियाँ दी गई हैं। आइए पहले भाग को पढ़ते हैं। पहले भाग में तीन ब्लॉक स्टिक्स हैं। प्रत्येक ब्लॉक स्टिक में दस ब्लॉक्स हैं और साथ ही चार ब्लॉक्स अलग से हैं और इनके नीचे लिखा है तीन ब्लॉक स्टिक्स एवं चार ब्लॉक्स, कुल चौंतीस ब्लॉक्स। अब आप बाकी खानों में दिए गए रिक्त स्थानों को स्वयं भरें। दूसरा भाग, पाँच ब्लॉक स्टिक्स और तीन ब्लॉक्स, रिक्त स्थान ब्लॉक स्टिक्स एवं रिक्त स्थान ब्लॉक्स, कुल रिक्त स्थान ब्लॉक्स। तीसरा भाग, यहाँ पर ब्लॉक स्टिक्स चार हैं और चार ब्लॉक्स अलग से दिए गए हैं और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान ब्लॉक स्टिक्स एवं रिक्त स्थान ब्लॉक्स, कुल रिक्त स्थान ब्लॉक्स। चौथा भाग, यहाँ पर पट्टियों की चार पंक्तियाँ हैं। प्रत्येक पंक्ति में दस पट्टी हैं और साथ ही छह इकाइयाँ हैं। इसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान इकाइयाँ, कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ। पांचवां भाग, यहाँ पर पट्टियों की छह पंक्तियाँ हैं और साथ ही आठ इकाइयाँ हैं। रिक्त स्थान दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान इकाइयाँ, कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ। छठा भाग, यहाँ पर पट्टियों की छह पंक्तियाँ हैं और साथ ही आठ इकाइयाँ हैं। रिक्त स्थान दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान इकाइयाँ। कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ। इन रिक्त स्थानों को स्वयं भरें।
तालिका पूरी कीजिए। यहाँ पृष्ठ संख्या पाँच पर एक तालिका दी गई है, जिसे कुल ब्लॉक्स या इकाइयाँ, दस की पट्टियाँ और इकाइयाँ इन तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में ब्लॉक्स या इकाइयाँ दी गई हैं और तालिका के पहले भाग को आपके लिए हल किया गया है। ब्लॉक्स या इकाइयों की दी गई संख्या है 24। दस की पट्टियाँ हैं दो, इकाइयाँ हैं चार। इसी तरह बाकी दी गई ब्लॉक्स या इकाइयों की संख्या है छत्तीस, बहत्तर, उनहत्तर और छियालीस। इनके आगे दिए गए स्थान रिक्त हैं। आपको इन्हें स्वयं हल करना है। संख्या समझ को अधिक दृढ़ बनाने के लिए तीलियों के गट्ठर में और खुली तीलियों का भी उपयोग करें।
पृष्ठ संख्या छह।
शतक बनाएँ। यहाँ पृष्ठ संख्या छह पर एक लड़का और एक लड़की का चित्र दिया गया है। लड़का कहता है,
देखो, मैंने दस पट्टियों को एक साथ जोड़ा है।
लड़की कहती है,
इसमें पूरी सौ इकाइयाँ हैं।
लड़का और लड़की ने एक बोर्ड पकड़ा हुआ है। इस बोर्ड में उन्होंने सौ इकाइयों और दस की पट्टियों को जोड़कर एक ग्रिड बनाया है। यहाँ लड़का और लड़की ने एक बोर्ड पकड़ा हुआ है, जिसमें उन्होंने दस की पट्टियों से सौ इकाइयों का एक ग्रिड बनाया है। यहाँ पृष्ठ संख्या छह पर चार भाग दिए गए हैं। पहले भाग में एक ग्रिड दिया गया है, जिसकी तीन पट्टियाँ लाल हैं, बाकी की सात पट्टियाँ पीली हैं। दूसरे भाग में एक और ग्रिड दिया गया है, जिसकी पाँच पट्टियाँ लाल हैं और बाकी की पाँच पट्टियाँ पीली हैं। तीसरे भाग में भी एक ग्रिड दिया गया है, जिसकी छह पट्टियाँ लाल हैं और चार पट्टियाँ पीली हैं। चौथे भाग में एक ग्रिड दिया गया है, जिसकी आठ पट्टियाँ लाल हैं और दो पट्टियाँ पीली हैं। पहले ग्रिड के नीचे लिखा हुआ है,
सत्तर पीली इकाइयाँ एवं तीस लाल इकाइयाँ। सात पीली दस की पट्टियाँ एवं तीन लाल दस की पट्टियाँ।
कुल सौ इकाइयाँ या दस की दस पट्टियाँ।
दूसरे भाग में लिखा है,
रिक्त स्थान पीली इकाइयाँ एवं रिक्त स्थान लाल इकाइयाँ। रिक्त स्थान पीली दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान लाल दस की पट्टियाँ। कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ या दस की रिक्त स्थान पट्टियाँ।
तीसरे भाग में लिखा है
रिक्त स्थान पीली इकाइयाँ एवं रिक्त स्थान लाल इकाइयाँ। पीली दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान लाल दस की पट्टियाँ। कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ या दस की रिक्त स्थान पट्टियाँ।
और चौथे भाग में लिखा है,
रिक्त स्थान पीली इकाइयाँ एवं रिक्त स्थान लाल इकाइयाँ। रिक्त स्थान पीली दस की पट्टियाँ एवं रिक्त स्थान लाल दस की पट्टियाँ। कुल रिक्त स्थान इकाइयाँ या दस की रिक्त स्थान पट्टियाँ। यहाँ पर पहले ग्रिड को आपको हल करके दिया गया है। अब आपको बाकी के तीन ग्रिडों को स्वयं हल करके लिखना है।
दस की पट्टियों से सौ इकाइयों का एक ग्रिड बनाने के कुछ और तरीकों के विषय में चर्चा करें।
पृष्ठ संख्या सात। आओ शतक बनाएँ। इस खेल को पाँच से छह बच्चों के समूह में खेलिए। एक बच्चा बैंकर बनेगा। प्रत्येक समूह का सदस्य एक साथ दो पासे फेंकेगा एवं बैंकर से उतनी इकाइयाँ ले लेगा। जब दस इकाइयाँ हो जाएँगी तो दस की एक पट्टी से बदला जा सकता है। दस की दस पट्टियाँ होने पर सौ इकाइयों का एक ग्रिड बनेगा। आप इकाइयों के लिए राजमा, कंकड़, चने इत्यादि का भी उपयोग कर सकते हैं। कार्ड से गिनना।
यहाँ पृष्ठ संख्या सात पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में एक लड़का और एक लड़की हैं। उनके सामने मेज पर कुछ शंख और सीपियाँ रखी हुई हैं। लड़की कहती है,
अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, अरे मैं फिर से गिनती भूल गई। एक, दो, तीन, चार।
लड़का कहता है,
आओ, मैं तुम्हें इन शंख सीपियों को गिनने का नया तरीका बताता हूँ।
यहाँ पृष्ठ संख्या सात पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में एक लड़का और लड़की हैं। उनके सामने मेज पर कुछ गोलाकार आकृतियाँ बनी हुई हैं, जिसमें से तीन गोलाकार आकृतियाँ बड़ी हैं और एक गोलाकार आकृति छोटी है।
इन तीन गोलाकार आकृतियों में कुछ शंख और सीपियों के समूह रखे हुए हैं और चौथी छोटी गोलाकार आकृति के अंदर एक शंख रखा हुआ है। लड़का कहता है,
दस शंख सीपियों के समूह के लिए मैंने त्रिभुजाकार एवं एक शंख सीपी के लिए गोलाकार वाला कार्ड रख दिया है। बच्चों को अलग-अलग तरह के दस और इकाइयों के कार्ड्स प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करें।
पृष्ठ संख्या आठ।
आओ सोचें। रिक्त स्थान भरिए। तीन त्रिभुजाकार आकृतियाँ, तीन दहाई और एक गोलाकार आकृति, एक इकाई बराबर तीस जमा एक या दहाई तीन और इकाई एक। इसलिए कुल मिलाकर इकतीस सीपियाँ हैं। अब आप इसे स्वयं करें। तीन त्रिभुजाकार आकृतियाँ, रिक्त स्थान, दहाई और दो गोलाकार आकृतियाँ, रिक्त स्थान, इकाई बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान या दहाई रिक्त स्थान इकाई रिक्त स्थान। पाँच त्रिभुजाकार आकृतियाँ, रिक्त स्थान दहाई और तीन गोलाकार आकृतियाँ, रिक्त स्थान इकाई बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान या दहाई रिक्त स्थान इकाई रिक्त स्थान। दो त्रिभुजाकार आकृति, रिक्त स्थान दहाई और आठ गोलाकार आकृतियाँ, रिक्त स्थान इकाई बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान या दहाई रिक्त स्थान इकाई रिक्त स्थान।
दहाई, त्रिभुजाकार एवं इकाई गोलाकार के कार्ड्स बनाकर रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पृष्ठ संख्या आठ पर आयताकार आकृति दी गई है। उसके नीचे लिखा है, रिक्त स्थान दहाई, रिक्त स्थान इकाई बराबर नब्बे जमा तीन या दहाई रिक्त स्थान इकाई रिक्त स्थान। इस पहली आकृति को आपको हल करके बताया गया है।
दूसरी आकृति में लिखा है, रिक्त स्थान दहाई, रिक्त स्थान इकाई, बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान या दहाई सात, इकाई पाँच। तीसरी आकृति में लिखा है, रिक्त स्थान दहाई, रिक्त स्थान इकाई, बराबर रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान या दहाई दो, इकाई नौ।
पृष्ठ संख्या नौ। संख्या बनाइए। बच्चे इकाई और दहाई वाले संख्या कार्ड बनाएँगे। शिक्षक एक संख्या जैसे बावन कहेंगे। जिन बच्चों के पास पचास एवं दो वाले कार्ड होंगे, वो चित्र में दिए गए तरीके से एक साथ आकर संख्या बावन बनाएँगे। ये खेल अन्य संख्याओं के लिए आगे भी जारी रहेगा, जैसे सत्ताईस।
यहाँ पृष्ठ संख्या नौ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में एक लड़का और एक लड़की हैं। लड़के के पास पचास की संख्या का कार्ड है और लड़की के पास दो की संख्या का कार्ड है। दोनों मिलाकर बावन की संख्या बनाते हैं। लड़की कहती है,
हमने संख्या बावन बनाई है।
दूसरे चित्र में लड़का और लड़की हैं। लड़की के पास बीस की संख्या का कार्ड है और लड़के के पास सात की संख्या का कार्ड है। दोनों मिलाकर सत्ताईस की संख्या बनाते हैं। लड़का कहता है,
हमने संख्या सत्ताईस बनाई है।
संतरों के डिब्बे। यहाँ पृष्ठ संख्या नौ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक माँ और बेटे का चित्र है। उनके सामने संतरों का थाल रखा हुआ है। माँ कहती है, सूरज, इन तैतालीस संतरों को डिब्बे में रखने के लिए डिब्बे ले आओ। लड़का कहता है,
मुझे लगता है कि इन्हें रखने के लिए तीन डिब्बों की आवश्यकता होगी।
बच्चों को किसी संख्या को दहाई एवं इकाई की सहायता से समझने के पर्याप्त अवसर दें। उदाहरण के लिए, तिहत्तर को हम सत्तर और तीन या सात दहाई एवं तीन इकाई के रूप में समझ सकते हैं। बच्चों को दो अंकों वाली संख्याओं के लिए इस तरह के कार्यपत्रक बनाने और उसे भरने को दें। यहाँ एक कार्यपत्रक दिया गया है, जिसको चार भागों में बांटा गया है। पहले भाग में तिहत्तर लिखा है, दूसरे भाग में सत्तर जमा तीन लिखा है और तीसरे भाग में दहाई सात और इकाई तीन दी गई है। बाकी के रिक्त स्थानों को आपको स्वयं हल करना है।
पृष्ठ संख्या दस।
इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसे तीन भागों में बांटा गया है। पहले भाग में एक बच्चा और उसकी माँ है। साथ यहाँ पर तीन संतरों के डिब्बे हैं और कुछ संतरे अलग से हैं।
लड़का कहता है,
अरे, बहुत सारे संतरे बच गए। और माँ ने कहा,
मुझे लगता है कि तुम्हें अधिक डिब्बों की आवश्यकता है।
चित्र के दूसरे भाग में लड़के के साथ चार संतरों के डिब्बे हैं और कुछ संतरे अलग से हैं।
लड़का कहता है,
हाँ, मुझे चालीस संतरों को रखने के लिए दस संतरों वाले चार डिब्बे चाहिए, लेकिन तब भी तीन संतरे बच जाएँगे। चित्र के तीसरे भाग में एक लड़का और उसकी माँ है। माँ कहती है,
क्या अब तुम बता सकते हो कि संख्या में कौन से अधिक हैं? तैतालीस संतरे या चौंतीस संतरे? लड़का कहता है,
तिरतालीस संतरे संख्या में अधिक हैं, क्योंकि इसमें चार दहाई हैं, जबकि चौंतीस में केवल तीन दहाई हैं। कौन से कम है, सत्ताईस संतरे या बहत्तर संतरे? क्यों? पृष्ठ संख्या ग्यारह। अधिक या कम भरिए। सड़सठ चीकू छिहत्तर चीकुओं से रिक्त स्थान हैं। अधिक या कम? तिरपन सीपियाँ पैंतीस सीपियों से रिक्त स्थान हैं। अधिक या कम?
यहाँ पृष्ठ संख्या ग्यारह पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में माँ और बेटे का चित्र है। साथ ही संतरों के आठ डिब्बे और कुछ संतरे अलग से दिए गए हैं। बेटा कहता है,
तिरतालीस संतरों एवं सैंतालीस संतरों में कौन से अधिक हैं? माँ ने कहा,
तैतालीस एवं सैतालीस दोनों में ही चार दहाइयाँ हैं, लेकिन तैतालीस एवं सैतालीस दोनों में ही चार दहाई हैं, लेकिन तैतालीस में तीन इकाई है और एवं सैतालीस में सात इकाई हैं। लड़का कहता है,
इसलिए सैंतालीस संतरे तिरतालीस संतरों से अधिक हैं। आओ करें। रिक्त स्थान में संख्या भरिए। क, संख्या उनतीस संख्या बीस से अधिक है। ख, संख्या रिक्त स्थान संख्या इकतालीस से कम है। ग, संख्या सत्तर संख्या छिहत्तर से कम है। घ, संख्या रिक्त स्थान संख्या उनचास से अधिक है।
ड, संख्या 25 संख्या रिक्त स्थान से कम है। च, संख्या रिक्त स्थान संख्या दो से कम है। छ, संख्या 36 संख्या रिक्त स्थान से अधिक है। और ज, संख्या रिक्त स्थान संख्या रिक्त स्थान से अधिक है। बच्चों से ऐसी परिस्थितियों पर चर्चा करें जहाँ उन्हें दो मात्राओं यानी संख्याओं के बीच तुलना करनी पड़े। बच्चों से ठोस वस्तुएँ जैसे कंकड़, ढक्कन, बीज इत्यादि की ढेरी बनाकर किस ढेरी में अधिक वस्तुएँ हैं, इसका अनुमान लगाने को कहें। फिर गिनती करके अपने अनुमान की जाँच करें। उनके उत्तर के लिए तर्क देने को कहें। पृष्ठ संख्या बारह।
फ्लैश कार्ड्स का खेल। शून्य से नौ तक की संख्याओं के फ्लैश कार्ड्स बनाइए एवं दी गई संख्याएँ बनाने के लिए उन्हें दहाई एवं इकाई के स्थान पर रखिए। यहाँ दिए गए निर्देश के अनुसार संख्या बनाएँ। क पचास से बड़ी संख्या, ख तीस से छोटी संख्या, ग सैतालीस से उनसठ के बीच की संख्या, घ दो अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी बना सकते हैं? अंग दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी बना सकते हैं? यहाँ पृष्ठ संख्या बारह पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक लड़की के हाथ में कुछ फ्लैश कार्ड्स हैं। उस लड़की ने अपने हाथ में पाँच की संख्या के फ्लैश कार्ड को पकड़ा हुआ है। उसके बराबर में एक बोर्ड दिया गया है। बोर्ड में लिखा है, दहाई और इकाई। दहाई के नीचे पाँच की संख्या लिखी है और इकाई के नीचे सात की संख्या लिखी है।
ख, फ्लैश कार्ड्स को फेंटकर उसमें से दो कार्ड पसंद करें और उससे दो अंकों की संख्याएँ बनाएँ। अब इन कार्ड्स की अदला बदली करें और एक नई संख्या बनाएँ। पता करें नई संख्या पहले वाली संख्या से बड़ी है या छोटी। बड़ी संख्या बनाने के लिए आप क्या करेंगे? यहाँ पर कुछ फ्लैश कार्ड्स दिए गए हैं। इन फ्लैश कार्ड्स को दो भागों में बांटा गया है।
पहले भाग में दहाई तीन और इकाई पाँच है। दूसरे भाग में दहाई पाँच और इकाई तीन है। इस तरह पहले भाग की संख्या हुई पैंतीस और दूसरे भाग की संख्या हुई तिरपन। अब आप इन फ्लैश कार्ड्स की बाकी तीनों पंक्तियों को स्वयं भरें।
यहाँ पृष्ठ संख्या बारह पर एक लड़की का चित्र दिया गया है। इस लड़की के हाथ में पाँच और तीन अंकों के दो फ्लैश कार्ड्स हैं।
पृष्ठ संख्या तेरह।
रास्ता बनाओ। सबसे बड़ी संख्या से सबसे छोटी संख्या तक पहुँचने के लिए एक रास्ता बनाइए। शर्त यह है कि रास्ता प्रत्येक खाने में से एक ही बार होकर गुजरे। यहाँ पृष्ठ संख्या तेरह पर तीन वर्ग दिए गए हैं। इन तीनों वर्गों में कुछ संख्याएँ दी गई हैं। पहले वर्ग में दी गई संख्याएँ हैं पैंसठ, तिहत्तर, बानवे, तिरपन, बीस और बत्तीस। इन संख्याओं की सहायता से जोड़कर आपको एक रास्ता बनाना है। इसमें दी गई सबसे बड़ी संख्या है बानवे और सबसे छोटी संख्या है बीस। इसी तरह से दूसरे वर्ग में भी कुछ संख्याएँ दी गई हैं। दी गई संख्याएँ हैं चौंतीस, तिरपन, इक्यानवे, छिहत्तर, चौदह, ग्यारह, उन्नीस, तेईस। आपको इनमें से सबसे बड़ी संख्या से होते हुए छोटी संख्या तक पहुँचने का रास्ता बनाना है। तीसरे वर्ग में भी कुछ संख्याएँ दी गई हैं। दी गई संख्याएँ हैं इक्यावन, अट्ठावन, तिरसठ, तैतालीस, पिछहत्तर, छियासी, उनतीस, चौंतीस। आपको इनमें सबसे बड़ी संख्या से होते हुए सबसे छोटी संख्या तक पहुँचने का रास्ता बनाना है।
संख्या खेल, मैं कौन हूँ? क, मैं दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या हूँ। रिक्त स्थान। ख, मैं दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या हूँ, परंतु मेरे अंक अलग-अलग हैं। रिक्त स्थान। ग, मैं दो अंकों की सबसे छोटी संख्या हूँ। रिक्त स्थान। घ, मैं दो अंकों की सबसे छोटी संख्या हूँ, परंतु मेरे अंक एक जैसे हैं। रिक्त स्थान। अंगा, मैं दो अंकों की ऐसी सबसे छोटी संख्या हूँ जिसमें दहाई का अंक तीन है। रिक्त स्थान। और च, मैं दो अंकों की ऐसी सबसे बड़ी संख्या हूँ जिसमें इकाई के स्थान पर दो है। रिक्त स्थान।
आप भी ऐसे ही अपने कुछ प्रश्न बनाइए। यहाँ पर पाँच पंक्तियाँ दी गई हैं। अब आप कुछ अपने प्रश्न बनाकर इन पंक्तियों को पूरा करें। पृष्ठ संख्या चौदह।
वल्लम कली। ओणम केरल में मनाया जाने वाला प्रसिद्ध त्योहार है, जिसमें नौका दौड़ होती है, जिसे वल्लम कली कहते हैं। दौड़ समाप्त होने वाली है। दी गई प्रत्येक नाव की स्थिति को बताइए। यहाँ पृष्ठ संख्या चौदह पर एक चित्र दिया गया है। ये चित्र ओणम त्योहार का है, जिसमें नौका दौड़ का चित्र दिया गया है। इस चित्र में लाल, बैंगनी, पीली, हरी, नीली, नारंगी और गुलाबी रंग की नौकाएँ हैं।
क। कौन से रंग की नाव पहले स्थान पर आ सकती है? रिक्त स्थान। ख। कौन से रंग की नाव तीसरे स्थान पर आ सकती है? रिक्त स्थान। ग। नीली एवं हरी नाव कौन से स्थान पर हैं? रिक्त स्थान रिक्त स्थान। और घ। चित्र में गुलाबी एवं नारंगी रंग की नावों की स्थिति लिखिए। रिक्त स्थान रिक्त स्थान। यहाँ पर अगस्त माह के कैलेंडर का एक चित्र है, जिस पर सप्ताह के दिनों के नाम दिए गए हैं और एक से इकतीस तक की संख्या अंकित है। पंद्रह तारीख के नीचे लिखा है स्वतंत्रता दिवस, उनतीस तारीख के नीचे लिखा है ओणम और तीस तारीख के नीचे लिखा है रक्षाबंधन। ये कैलेंडर सन 2023 का है। पृष्ठ संख्या पंद्रह। कैलेंडर को समझिए एवं उत्तर दीजिए। क। इस महीने में ओणम किस दिन मनाया जाएगा? रिक्त स्थान। ख। स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाएगा? रिक्त स्थान। और ग। इस महीने के रिक्त स्थान बुधवार को रक्षाबंधन है। पता कीजिए कि अगस्त के महीने में आपके कौन-कौन से मित्रों के जन्मदिन आते हैं। कैलेंडर पर उन तारीखों पर चिन्ह लगाइए।
जर्सी नंबर सत्रह। यहाँ पृष्ठ संख्या पंद्रह पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में एक महिला और एक पुरुष हैं।
साथ ही एक बच्चे का चित्र दिया गया है, जिसने इस बच्चे ने सत्रह नंबर की जर्सी पहनी हुई है और हाथ में एक बैट लिया हुआ है।
महिला कहती है,
जर्सी नंबर सत्रह वाला खिलाड़ी बहुत अच्छा खेल रहा है, पुरुष कहता है।
वो मेरा मनपसंद खिलाड़ी आर्य है। बच्चों से उनके आसपास के ऐसे स्थानों पर चर्चा करें जहाँ वो लेबल या नामों के रूप में संख्याएँ देखते हों। उदाहरण के लिए मकान संख्या, पिलर संख्या, बस या ट्रेन के नंबर इत्यादि। बच्चों को बताएँ कि जिस सुंदर विधि से हम आज विश्व भर में संख्याएँ लिखते हैं, शून्य और एक से नौ अंकों का प्रयोग करके उसकी उत्पत्ति भारत में ही हुई थी।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और शालिनी सिंह, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.